Nikon Z30 में एक फ़ीचर ऐड हुआ है, इसके बारे में मैंने आपको बताया हुआ है टाइम कोड के बारे में, बेसिकली जो यूज़ है ये भी आपको बताया हुआ है। तो Z30 में भी ये ऐड हुआ है तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। क्या होता है ना कि जब भी हम वीडियो शूट करते हैं जो हमारा टाइम होता है वो बिल्कुल उल्टा चलता है, ठीक है। तो Z30 में क्या है कि आप एक बार में दो घंटे की वीडियो शूट कर सकते हैं, लेकिन आप कितने मिनट की वीडियो रिकॉर्ड हुई है, हो रही है, तो ये हमें इसका आइडिया नहीं लग पाता है, क्योंकि देखिए इसमें उल्टा टाइम चलता हो तो हमें कुछ ऐसा पता नहीं चल पाता कि एक्चुअल में कितनी वीडियो बनी है और टोटल जो मेरे वीडियो की लेंथ है वो कितनी है। तो जो टाइम कोड का सेटिंग्स है आप Nikon Z30 में ऐड कर दिया गया है और यहाँ से भी आप काफ़ी ईजिली अपने टाइम का पता कर सकते हैं कितना मेरा वीडियो रिकॉर्ड हुआ है, ठीक है। टोटल एक प्रोग्राम का जो वीडियो है या फिर कुछ भी आप शूट कर रहे हैं तो ये पता आप आराम से कर सकते हो। तो सिंपली आपको मेनू बटन को प्रेस करना है, आपको चले जाना है वीडियो रिकॉर्डिंग मेन्यू पे। वैसे टाइम कोड के बारे में मैंने वीडियो बनाया था कि क्या होता है एक्चुअल में। वैसे हम एक शॉर्टकट्स यूज़ कर सकते हैं कि कितना वीडियो रिकॉर्ड कर रहा है। तो आपको एकदम नीचे चले आना, यहाँ पे मिल जाएगा आपको टाइम कोड, ठीक है। टाइम कोड में जाने के बाद आपको क्या करना है कि जो सेटिंग्स है ना वो आपको सिर्फ नॉर्मली ऑन कर देना, ज़्यादा कुछ इसमें नहीं करना है। तो आपको ओके करना है और रिकॉर्ड टाइम कोड्स को यहाँ पे एच डी एम आई पे नहीं करना है, आपको सिर्फ ऑन कर देना है। और यहाँ पे काउंट अप टू, यहाँ पे फ़िलहाल रिकॉर्ड रन पे रखना है, फ्री रन पे नहीं रखना है, ठीक है। बाकी और कोई सेटिंग्स नहीं करना है। जैसे ही आप इसको ओके कर देंगे तो आपके यहाँ पे एक टाइम का ऑप्शन आ जाएगा, जिससे आपको पता चलेगा कि जब से ये टाइम कोड को स्टार्ट किया है मैंने तब से जो हमारा वीडियो है कितना रिकॉर्ड हुआ है, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है हमें पता करना कि मेरा वीडियो एक्चुअल में कितना रिकॉर्ड हो रहा है, ठीक है। वैसे इसमें जो एक दूसरा ऑप्शन है, अगर आप फ्री रन कर देते हैं, यहाँ पे आपको रिकॉर्ड रन पे रखना है, ठीक है। ये अच्छा ऑप्शन है, इससे पता चलेगा मतलब जब हम कैमरा अगर ऑफ भी कर देते हैं ना और ऑन करते हैं दोबारा से, तो जो हमने रिकॉर्ड किया है ना उस टाइम का, वहाँ से वो टाइम कोड नहीं हटेगा। जैसे देखिए सात सेकंड के आसपास हमने जो रिकॉर्ड किया था वो नहीं हटा है, ठीक है। तो ये प्लस पॉइंट है आपके लिए, तो इसे बिल्कुल हटाइएगा मत। दूसरा जो इसमें ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है, काउंट में, काउंट अप में, तो यहाँ पे फ्री रन दिया हुआ है। यहाँ पे क्या है कि आप रिकॉर्ड करो या ना करो ये टाइमिंग चलती रहेगी। इससे आप ये पता कर सकते हैं कि एक्चुअल में मेरा कैमरा कितना चला है, ठीक है। इसको आप ऑफ कर देंगे ना कैमरे को तो भी ये चलता ही रहेगा, ठीक है। तो इससे हम पता कर सकते हैं कि जैसे कि हम वेडिंग में पहुंचते हैं, कोई भी अगर हम शूट कर रहे होते हैं और वहाँ पे हमने इसको स्टार्ट कर दिया है तो पता चल जाएगा उस एक शूट में हमारा कैमरा कितना रन किया है, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छी सेटिंग्स है, इसको आप यूज़ कीजिएगा ताकि आप कंफ्यूज ना हो कि हमारा कैमरा एक्चुअल में कितना रिकॉर्ड किया है। दोस्तों ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना, ताकि मेरे द्वारा बनाए गए किसी भी वीडियो को आप मिस नहीं कर सको। चलिए दोस्तों एक नए वीडियो में जल्दी आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए गुड बाय।